नमस्कार साथियों, मैं हूं विमल सर और आप देख रहे हैं सीजी जॉब एजुकेशन। साथियों, बारह हज़ार चार सौ नवासी पदों पर भर्ती की जो प्रक्रिया है चल रही है, इसी कड़ी में व्याख्याता की ज्वाइनिंग 31 अगस्त तक होगी, जिनकी ज्वाइनिंग की जो प्रक्रिया है चल रही है। ज्ञात हो साथियों की व्याख्याता का जो वेरिफिकेशन है राज्य स्तर पर कंप्लीट हो चुका है, उसके बाद सभी को ज्वाइनिंग लेटर भी मिल रहा है और ज्वाइनिंग लेटर मिलने के बाद बहुत सारे साथी असमंजस में हैं कि सर हमें ज्वाइनिंग कहाँ लेना है, कौन-कौन से दस्तावेजों की आवश्यकता होती है। ये जरूरी दस्तावेजों की जानकारी मैं इस वीडियो में देने जा रहा हूँ। ये केवल शिक्षक या केवल व्याख्याता के ही नहीं, बल्कि शिक्षक और सहायक शिक्षक सभी साथियों के लिए जरूरी है, जो कि आपको ध्यान में रखना होगा। तो आइए हम इसी पर चर्चा इस वीडियो में करेंगे। जो साथी नए हैं हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। देखिए साथियों, आपको ज्वाइनिंग लेटर मिल गया है, आपको ज्वाइनिंग लेना है तो आपको इनकी दस प्रति देना होता है, इनकी कॉपी देना होता है। आपको कहां कहां कॉपी देना होगा विस्तार से मैं बात करने जा रहा हूं। आप सभी जान रहे हैं इकतीस अगस्त तक ज्वाइनिंग की प्रक्रिया चल रही है व्याख्याता की। तो आपको क्या-क्या दस्तावेजों की जरूरत होगी, तो सबसे पहले तो आपको ज्वाइनिंग लेटर की आवश्यकता होगी। शिक्षक और सहायक शिक्षक भी ध्यान से इस वीडियो को देखिए। आपको ज्वाइनिंग लेटर की आवश्यकता होगी जो कि आपको मिला हुआ है, चाहे वो आईडी पासवर्ड से मिला हो, चाहे आपके बाई पोस्ट मिला हुआ हो, चाहे श्री भूपेश बघेल जी के हाथों मिला हो, ठीक हो। उसके बाद आपको क्या करना होगा, आप जितने भी मूल दस्तावेज है जिनका वेरिफिकेशन हुआ है उन मूल दस्तावेजों को आप अपने साथ रखिए, दो दो सेट उसका करवा के रखिए, ठीक है। पुलिस अनुप्रमाणन फॉर्म, जिसे पुलिस वेरिफिकेशन फॉर्म का भी नाम दिया जाता है, तो आपको पुलिस वेरिफिकेशन का फॉर्म भी आप अपने साथ में रखिए, क्योंकि इसकी भी आवश्यकता होगी जब आप ज्वाइनिंग लेने जाओगे आप, ठीक है, अपने ज्वाइनिंग लेटर वहां पर एक सेट सबमिट करोगे, ठीक है। और आपको शपथ पत्र भी बनवाना होगा कि मेरा इस स्कूल में चयन हो रहा है, ठीक है, उसके संबंध में और मेरे द्वारा जो भी जानकारी दी गई है सत्य एवं सही है, ठीक है। इस तरह से आपको बनवाना होगा। साथ ही साथ आपको जरूरत पड़ेगी साथियों मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट की, जो कि जिला चिकित्सालय में जिला मेडिकल बोर्ड में ये जो सर्टिफिकेट है वो बनता है। आप जिस जिले के निवासी हैं आपको उस जिले से ये जो सर्टिफिकेट है वो प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। आपके कुछ पाँच सात टेस्ट करने होते हैं, जो आप वहां पर जाएंगे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाएंगे तो आपके टेस्ट होती है। उसके बाद ये जो फिटनेस सर्टिफिकेट है आपको प्रोवाइड हो जाती है। इसके अलावा आपको सर्विस बुक की दो कॉपी की जरूरत होती है। अब ये सर्विस बुक क्या है इस पर मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, आपको चीजें वहां से क्लियर होंगी। फिलहाल मैं मोटी मोटा एक छोटी सी बात सर्विस बुक को लेकर बताऊं कि दो सर्विस बुक की आवश्यकता होती है और ये सर्विस बुक आपके पूरे जीवन काल अर्थात पूरे बासठ वर्ष में आप नौकरी कर रहे हो उस दौरान आपके प्रत्येक कार्य यहाँ पर सर्विस बुक में ऐड होते जाता है। आपका इंक्रीमेंट वहां पर जुड़ेगा, आपने कब पोस्टिंग लिया है, आपका प्रमोशन कब हुआ है, तमाम जानकारी जो है ये संधारित होते जाता है आपका सर्विस बुक, ठीक है। यहाँ पर दो सेट की आवश्यकता इसलिए पड़ती है साथियों क्योंकि एक सेट जो है आपके संबंधित विभाग में जमा होगा और एक सेट आपको दिया जाएगा, अर्थात आप नए शिक्षक हैं आपको एक सेट दिया जाएगा जिसे आप अपने पास रखोगे, ठीक है। उसके बाद प्राचार्य के नाम का एक आवेदन होता है, और जिसको आपको प्राचार्य को जहां आप जिस स्कूल में जाओगे उस स्कूल के प्राचार्य को आप एक लेटर देना होगा, क्योंकि वहीं आप अपना ज्वाइनिंग भी लेते हो, ठीक है भाई। तो वहां आपको क्या करना होगा, वहां भी आपको एक आवेदन फॉर्म जिसे बोला जाता है पदभार ग्रहण प्रतिवेदन, तो ये जो पदभार ग्रहण प्रतिवेदन वहां पर आपको देना होता है, कई जगहों पर संकुल में भी देने को कहा जाता है, तो ये चीजें भी आप अपने साथ में रखिए, ठीक है। इसके अलावा आपको दो पासपोर्ट साइज की फोटो की भी आवश्यकता होगी, ठीक है। इन तमाम दस्तावेजों के दो दो सेट आप रखेंगे। जी हाँ साथियों, इन दस्तावेजों के आपको दो दो सेट में रखना होगा, क्योंकि दो सेट की आवश्यकता इसलिए, यदि आपको मान लीजिए जिला या ब्लॉक स्तर पर यदि इनकी जरूरत होती है तो आप वहां पर इसको सबमिट कर सको, ठीक है। उसके बाद यदि आपको आपके संकुल स्तर पर या आपके प्राचार्य द्वारा जिस स्कूल में आपकी पद स्थापना हो रही है वहां आप जा रहे हो तो वहां भी आपको एक सेट की जरूरत होती है, ठीक है। तो आपको वहां पर एक सेट देना होगा। बीओ या डीओ ऑफिस जहां पर आप ज्वाइनिंग लोगे वहां पर भी आपको एक सेट इसके दस्तावेजों की आपको देनी होती है, ठीक है। तो इस प्रकार के दस्तावेज होता है जिसकी सेट आपको देनी होती है साथियों। तो बिल्कुल आप इन तमाम जो मैंने अभी पॉइंट टू पॉइंट बताया हुआ है, समस्त दस्तावेजों की दो सेट आपको सेट में रखना होगा। कम से कम आप दो से तीन सेट यहाँ पर लेके रखें, ठीक है। दो सेट की जरूरत तो होगी ही, ठीक है। तो दो सेट आप बिल्कुल रखिए, इंपॉर्टेंट है। शिक्षक और सहायक शिक्षक वाले साथियों को भी इनकी आवश्यकता होगी। पुलिस वेरिफिकेशन के साथ साथ आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट की भी आवश्यकता होगी। मैं आपको ये भी बता दूं साथियों कि ये जो मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट कब बनेगा, जब आपका ज्वाइनिंग लेटर आ जाता है, ठीक है, आपके उसी के प्रमाण के आधार पर बनता है। आप ऐसे ही जाएंगे, आप बोलेंगे कि मेरा फिटनेस सर्टिफिकेट बनाइए, तो वहां पर नहीं बनता। आप वहां ज्वाइनिंग लेटर जो है मेंशन करोगे कि मेरा ज्वाइनिंग हो रहा है, शिक्षा विभाग में मेरी पोस्टिंग हो रही है, तब आपका एक प्रूफ आपको देना होता है ज्वाइनिंग लेटर का, तब आपका वहां पर मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बनता है। तो ये तमाम छोटी छोटी बातों को आपको विशेषकर ध्यान में रखना होगा साथियों। I hope ये वीडियो आपको समझ में आया होगा। तो इस वीडियो में इतना ही। हमारे साथ जुड़े रहें ताकि किसी भी प्रकार के शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई अपडेट अगर मिलेगी तो वो हम आप तक हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से, वीडियो के माध्यम से साझा करते रहेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम।